हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम करेंगे HTET PRT का जो एग्ज़ाम हुआ है LEVEL-1 का, उसकी Answer Key। ठीक है, कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे 1 से लेकर 100 तक। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कारकों में से कौन सा बच्चों के शारीरिक विकास को प्रभावित करता है? तो इसका जो राइट आंसर होना था वो होना था इनमें से सभी, भौगोलिक वातावरण, पौष्टिक भोजन और अंतःस्रावी ग्रंथियां। ठीक है, आगे क्वेश्चन है, डिस्ग्राफिया क्या है? डिस्ग्राफिया एक राइटिंग डिसेबिलिटी है, यानी कि लेखन अक्षमता है। तो ऑप्शन सेकंड जो है इसका करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा, डिस्ग्राफिया एक लेखन अक्षमता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, सजा से बचने के लिए आज्ञाकारिता की अवस्था को कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत में नैतिकता के किस स्तर में सम्मिलित किया गया है? तो पूर्व पारंपरिक नैतिकता यानी कि प्री कन्वेंशनल मोरालिटी में जो है इसको सम्मिलित किया गया है। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही रहेगा। चलिए अगला देखिए, रोशाशाही धब्बा परीक्षण में काले एवं सफेद कार्ड कितने हैं? तो राइट आंसर जो होगा यहाँ पे इसका फोर्थ का वो हो जाएगा 5, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट है, ब्रूनर के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी चिंतन की एक विधि नहीं है? ठीक है, जो थिंकिंग मोड नहीं है वो बताना था। तो राइट आंसर होगा आंकिक यानी कि न्यूमेरिक। इनएक्टिव, आइकॉनिक और सिंबॉलिक जो है ये थिंकिंग मोड होते हैं, अंकिक जो है नहीं होता है। तो सेकंड ऑप्शन जो है सही होगा। अगला है, एक छोटी बालिका प्रतिदिन अपनी गुड़िया के कपड़े बदलती है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत अनुसार यह क्या कहलाता है? तो इसको कहा जाएगा जीववाद यानी कि एनिमिज्म। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन एनिमिज्म। नेक्स्ट है, बेसल आयु डैश के मापन से संबंधित है। तो बेसल जो है ये बेसल एज जो है ये रिलेटेड है बुद्धि के मापन से, ठीक है, इंटेलिजेंस से, सेकंड ऑप्शन इंटेलिजेंस। नेक्स्ट है, एक शिक्षक ने विद्यार्थियों को पढ़ाया कि गर्ल का बहुवचन गर्ल्स होता है। इस अधिगम के साथ विद्यार्थी वुमेन का बहुवचन वुमेन्स बनाते हैं। यह किस प्रकार के अधिगम हस्तांतरण का एक उदाहरण है? तो ये हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है, ऋणात्मक, सेकंड ऑप्शन। अगला है, एक शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों के एक समूह पर प्रशासित बालक अंतर्बोध परीक्षण यानी कि चिल्ड्रन एप्रिसिएशन टेस्ट से किसका जो है मापन किया जाएगा? तो बालक अंतर्बोध परीक्षण से मापन किया जाएगा व्यक्तित्व का, पर्सनैलिटी का। ऑप्शन फोर्थ जो है सही होगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा मनोवैज्ञानिक व्यवहारवाद से संबंधित नहीं है पूछा था। तो जो व्यवहारवाद से संबंधित नहीं है वो है फ्रायड, बाकी तीनों संबंधित है। अगला है, कौन सा विकास का एक सिद्धांत नहीं है? नहीं है बताना था। तो अंतर संबंधों का सिद्धांत भी होता है, वेरिएशन भी होता है, डायरेक्शन भी होता है। प्रिंसिपल ऑफ सिग्रेशन यानी कि पृथक्करण का सिद्धांत नहीं है विकास का सिद्धांत। प्रेरणा प्रबलन हास सिद्धांत के प्रदाता कौन हैं?
Reduction theory of motivation is given by, तो किसने दी है ये? ये दी है हल ने, फर्स्ट ऑप्शन हल। प्रतिक्रियाएं जो किसी विशेष स्थिति में संतोषजनक प्रभाव उत्पन्न करती है उस स्थिति में उनके फिर से होने की अधिक संभावना होती है। सीखने का यह नियम किसके द्वारा दिया गया है? तो सीखने का नियम जो दिया गया है ये दिया गया थॉर्नडाइक के द्वारा। बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत किस मनोवैज्ञानिक द्वारा दिया गया है? तो ये सिद्धांत दिया है थर्स्टन ने। तो सेकंड ऑप्शन बुद्धि का समूह कारक सिद्धांत थर्स्टन। ठीक है, चलिए अगला देखिए, एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत अनुसार कौन सी अवस्था 6 से 12 वर्ष की आयु से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा अध्यवसाय बनाम हीनता, इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियोरिटी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, बुद्धि का आर्मी अल्फा परीक्षण किस प्रकार का, मतलब एक प्रकार का क्या है, किस तरीके का जो है परीक्षण है, समूह परीक्षण। तो ये हो जाएगा शाब्दिक समूह परीक्षण, वर्बल ग्रुप टेस्ट है army alpha bet alpha test of intelligence. ठीक, कौन सा युग्म सही नहीं है? ओके, मूल प्रवृत्ति दी है, साथ में उसका संवेग दिया, तो पलायन का भय होता है, जिज्ञासा का आश्चर्य होता है, शरणागति का विषाद होता है। जो सही नहीं है वो है अपकर्षण क्रोध, यानी कि रिपल्शन एंगर। तो सेकंड ऑप्शन जो है सही होगा। कौन सा सहकारी अधिगम का तत्व नहीं है बताना था, तो जो तत्व नहीं है वो है लार्ज ग्रुप, यानी कि बड़ा समूह। नेक्स्ट है, शेल्डन ने सभी मनुष्यों को शारीरिक आयाम पर विभिन्न श्रेणियों में विभक्त किया है। व्यक्तित्व अध्ययन की यह कौन सी विधि है? तो ये है प्रारूप विधि, टाइप मेथड। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की एक प्रक्षेपी तकनीक है? प्रक्षेपी तकनीक, ओके, पर्सनैलिटी मेजरमेंट के लिए प्रोजेक्टिव टेक्निक बतानी थी, तो ये हो जाएगी प्ले एंड ड्रामा, यानी कि खेल एवं ड्रामा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 21 है, मोहन का व्यक्तित्व एवं बुद्धि लब्धि सोहन से भिन्न है, ये भिन्नताएं क्या कहलाती हैं? तो ये भिन्नताएं कहलाती हैं अंतर्व्यक्तिक भिन्नताएं, इंटर इंडिविजुअल डिफरेंस। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है? तो इसमें से जो जन्मजात अभिप्रेरक नहीं है वो है अचीवमेंट। बाकी जैसे हंगर है, स्लीप है, पेन अवॉइडेंस है, ये सब क्या है, जन्मजात अभिप्रेरक है, अचीवमेंट नहीं है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है सही होगा। बच्चों में सृजनात्मकता का विकास करना विकास के किस आयाम से संबंधित है? तो ये संबंधित है मेंटल से, आ, मानसिक विकास से। ठीक है, चलिए, संकेत भाषा किस प्रकार के दिव्यांग बच्चों के लिए प्रयोग में लाई जाती है? तो ये होती है जो आ, सुनने में आ, सुन नहीं सकती हैं, हियरिंग डिसेबल्ड, श्रवण असमर्थ। ठीक, कौन सी अधिगम कृता केंद्रित शिक्षण अधिगम व्यूह रचना नहीं है पूछा था, तो ये हो जाएगी लेक्चर, व्याख्यान जो है ये टीचिंग लर्निंग स्ट्रेटेजी नहीं है, learner centred teaching learning strategy नहीं है। ओके, ओके, नेक्स्ट है बुद्धि का त्रिविमीय सिद्धांत, थ्री डायमेंशनल थ्योरी जो है इंटेलिजेंस की, वो किसने प्रतिपादित की है? तो राइट आंसर हो जाएगा गिलफर्ड ने। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन गिलफर्ड। ठीक, चलिए अगला देखिए, बुद्धि एवं विकास किस चीज के उत्पाद हैं? तो आनुवांशिकता एवं वातावरण दोनों के। अधिगमकर्ता की अभिवृत्ति, अभिरुचि, उपलब्धि एवं अधिगम शैली में अंतर कौन सी विभिन्नताओं की घोतक है? तो ये हो जाएगा व्यक्तिक विभिन्नताओं की, इंडिविजुअल डिफरेंस के। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य टोरेंस के सर्जनात्मक परीक्षण से संबंधित नहीं है पूछा है, तो जो संबंधित नहीं है वो है युग्मों के मध्य नवीन संबंध से संबंधित कार्य। सीडीपी का लास्ट क्वेश्चन है, अधिगम का अंतर्दृष्टि सिद्धांत अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो इसको गेस्टाल्ट थ्योरी यानी कि गेस्टाल्ट सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट है हिंदी। निम्न में से कौन सा शब्द गुण स्वर संधि का उदाहरण है? गुण, गुण स्वर संधि का उदाहरण यहाँ पे बताना था, तो हिमोपल जो है यहाँ पर सही हो जाएगा, हिमोपल। ओके, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, किस विकल्प में तद्भव शब्द प्रयुक्त हुआ है? ताम्र, भोरा, ज्येष्ठ, श्रावण। तद्भव शब्द किसमें है यहाँ पर? तो आ, ये हो जाएगा भोरा में। ठीक है, भोरा। चलिए ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट है, किस विकल्प का शब्द अव उपसर्ग से निर्मित नहीं है पूछा है। जो अव उपसर्ग से निर्मित नहीं है वो है अवधि, बाकी सब में अव उपसर्ग लगा है। ठीक है, रात के पर्यायवाची पूछे हैं कौन कौन से होते हैं, तो शर्वरी होता है, रैन होता है और विभावरी होता है। सेकंड ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, रात के पर्यायवाची। ठीक, चलिए अगला देखिए, किस विकल्प में विश मिश्र वाक्य का प्रयोग नहीं हुआ है? नहीं हुआ है पूछा है, तो आ, मैं चाहता हूं कि आप यहीं रहें, जब मैं स्टेशन पहुंचा तभी ट्रेन आई, जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, इन सभी में मिश्र वाक्य यूज हुआ है। वह थोड़ी देर बाद तुरंत लौट गया, इसमें मिश्र वाक्य का यूज नहीं हुआ है, तो फर्स्ट ऑप्शन सही रहेगा। अगला देखिए, कौन सी क्रिया कर्म की अपेक्षा रखती है? ओके, कर्म की अपेक्षा रखती है वो हो जाएगी पीना। ठीक है, किस समस्त पद का विग्रह अनुचित है? निरामिष होता है, आमिष से रहित, बिल्कुल सही है। अंति अतीन्द्रिय इंद्रियों के अनुभव से परे, तो इसमें जो करेक्ट होगा, जो सही नहीं है वो है अत्यावश्यक। अत्यावश्यक मतलब जिसकी आवश्यकता हो ज्यादा, आवश्यकता से परे नहीं होगा, तो ऑप्शन थ्री जो है यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, चोर की दाढ़ी में तिनका लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होता है? अपराधी सदैव शंकित रहता है। अर्थ की दृष्टि से असंगत मुहावरे का चयन करना था यहाँ पे, तो आंख का पानी गिर जाना बिल्कुल सही है, आंखों पर बिठाना सही है, आंख का काजल चुराना सही है, अरमान निकालना ये सही नहीं है यहाँ पे, तो 42 का फोर्थ हो जाएगा। ठीक है, आगे है विलोम शब्द की दृष्टि से संगत विकल्प चुनिए, विलास, प्रलास, विहित, परहित, विपदा, आपदा, वैमनस्य, सौमनस्य। तो यहाँ पे जो सही है संगत विकल्प है वो है वैमनस्य, सौमनस्य। फोर्थ ऑप्शन जो है इसका करेक्ट होगा। ठीक, चलिए, कौन सा विशेषण शब्द भाववाचक संज्ञा से निर्मित है? तो जो भाववाचक संज्ञा से निर्मित है वो है प्यारा, प्यार से प्यारा। ठीक है, निम्न में से किस विकल्प में दंत्य वर्ण जो है प्रयुक्त हुए हैं? दंत्य वर्ण देखिए किस किस में है, न, ल और स में जो है दंत्य वर्ण है। ठीक है, किस विकल्प के सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञाएं देखिए किस में है, राधेश्याम, पन्नालाल और हिमालय, तीनों की तीनों क्या हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं। ठीक है, कौन सा शब्द कृत प्रत्यय के योग से निर्मित नहीं है पूछा था यहाँ पे, तो राइट आंसर हो जाएगा चतुराई। मैं चुप नहीं बैठ सकती उक्त वाक्य भाववाच्य में होगा, भाववाच्य बनाना था इसका। ओके, तो क्या बनेगा, मुझसे चुप नहीं बैठा जाता। थर्ड ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। इंग्लिश देखिए, द सिनोनिम ऑफ अगली, अगली का सिनोनिम जो था, एक मिनट, हाँ ठीक है, सिनोनिम ऑफ अगली, अगली का सिनोनिम हो जाएगा यहाँ पे हिडियस। ठीक है, choose the correct preposition for the blank, he goes to church on Sunday. ठीक है, फोर्थ ऑप्शन सही रहेगा, टू और ऑन। नेक्स्ट है select the correct option for the blanks, I have, क्या हो जाएगा यहाँ पे, आई हैव एन आवर जो है हो जाएगा, और साथ में and a half for lunch, an और ए आ जाएगा, सेकंड ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 49 है, fill, fill the correct option, एक minute sorry, in the blank, Karim is tall, तो हो जाएगा यहाँ पे Karim is tall but Abdul is taller, second option. Choose the correct one word substitution, a study of living things, living things का जो अध्ययन होता है उसको क्या कहते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे बायोलॉजी। ठीक है, choose the correct option for the underline word, this is the boy who works hard, who, who बताना है, हु इसमें क्या है, तो राइट आंसर होगा प्रोनाउन। ठीक है, चलिए अगला देखिए question number 52, the bird dash away, तो यहाँ पे हो जाएगा the bird has flown away. ठीक, यहाँ पे देखिए चूज करना था करेक्ट सेंटेंस, ये है sentence 6 people lost their life in the accident, तो इनमें से जो सही होगा कौन सा हो जाएगा? सही होगा six people lost their life in the accident. ठीक है, सेकंड ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। चलिए अगला देखिए, the antonym of copy. Copy का अपोजिट वर्ड बताना था, तो कॉपी का अपोजिट वर्ड हो जाएगा ओरिजिनल। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए, दो हैं इसमें, एक है Tendulkar is the dash batsman in the world, तो क्या हो जाएगा? Best batsman in the world. Okay, we dash keep our promise, तो राइट आंसर रहेगा we should keep our promise, third option. Okay, चलिए नेक्स्ट है I am sure dash the examination, तो यहाँ पे हो जाएगा I am sure she will pass the examination. इधर देखिए आप ईडियम दिया गया है to wash one's hands off means, to wash one hands, इसका मतलब बताना था, तो राइट आंसर रहेगा to refuse to accept responsibility. Next है choose the correct option, espresso is, क्या हो जाएगा यहाँ पे? Strong coffee brewed by steam presser. The word noisy means, noisy means loud. ठीक, चलिए आगे मैथ्स के दिए हैं, मैथ्स के डायरेक्ट देख लेते हैं आंसर क्या रहेगा। 61 का जो आ, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल से मेंसुरेशन से जो क्वेश्चन आया था उसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो 7 सेंटीमीटर आएगा। ठीक है, ओके, then यहाँ पे देखिए x का मान पूछा था, तो इसको आप सोल्व करते जा सकते हैं। जैसे ये 13 का स्क्वायर रूट है, 13 का हो जाएगा, ये 6 का हो जाएगा, 6 और 13 को आप यहाँ ऐड कर सकते हैं एंड then उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो जो राइट आंसर निकलेगा वो निकलेगा 55। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे इसका मान पूछा था तो ये इसको seven by nine plus six by nine minus five by nine करके करेंगे, नाइन यहाँ पे एलसीएम हो जाएगा, सात और छः तेरह, तेरह में से पाँच गए आठ, आठ बटे नौ इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। ठीक है, एट बाई नाइन होगा। अगला देखिए इसमें एच सी एफ पूछा था तो ऊपर वाले का एच सी एफ निकाल दीजिए और नीचे वालों का एलसीएम, तो वो वैल्यू जो है इसका आंसर हो जाएगी। तो राइट आंसर जो बनेगा फाइव बाई थर्टी सिक्स आ जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए रीजनिंग का क्वेश्चन है। अगला पद पूछा था यहाँ पे कि क्या होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, इसमें जो है हम आ, रिवर्स में जा रहे हैं, Z Y X W V U T, इस कुछ इस तरीके से करते हुए, और इसमें आप देखेंगे तो सी को छोड़ दिया, डी, ई को छोड़ दिया, एफ, जी को छोड़ दिया, एच, ये है। ओके, तो राइट आंसर जो हो जा हो जाएगा यहाँ पे एस पी हो जाएगा। ठीक है, उस शब्द का चयन कीजिए जो अन्य तीनों से भिन्न है, जो भिन्न है, तो पिस्तौल, गन और राइफल एक कैटेगरी में आती है, तलवार यहाँ पे अलग हो जाएगी। कितने प्रतिशत वार्षिक सरल ब्याज की दर से कोई धन आठ वर्ष में स्वयं का दुगना जो है हो जाएगा, सरल ब्याज पे कह रहा है ये।
आठ वर्ष में स्वयं का दुगना हो जाएगा। तो राइट आंसर जो होगा यहाँ पे वो होगा बारह सही एक बटा दो परसेंट पर, सेकेंड ऑप्शन। चलिए, किसी निश्चित कूट भाषा में इसको ये लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में थ्री फाइव सेवन नाइन को क्या लिखा जाएगा ये पूछा गया था, तो राइट आंसर रहेगा फोर फोर एट एट टू। संख्याओं के प्रथम जोड़े के मध्य एक विशेष प्रकार का संबंध है, उसी प्रकार का संबंध द्वितीय जोड़े में ढूंढकर छूटे हुए स्थान पर संख्या ज्ञात कीजिए। तो थर्टी फाइव और सिक्स में जो रिलेशन है वही वन ट्वेंटी और आगे आने वाले नंबर में होगा, तो यहाँ पे इलेवन जो है इसका सही आंसर रहना था। ठीक है, वो आप देख सकते हैं ना, छः छः छत्तीस, छः का स्केयर माइनस वन किया गया है, तो यहाँ पे ग्यारह का स्केयर माइनस वन एक सौ बीस आना चाहिए था, तो इस तरीके से बना है ये। ठीक है, चलिए find the next term of the following, दस बारह सोलह चौबीस चालीस, तो जो नेक्स्ट आएगी यहाँ पे वो होगी सेवेंटी टू। ठीक है, यहाँ पे आप आ, देख सकते हैं किस तरीके से सीरीज चली हुई है। चलिए, एक रेलगाड़ी जो 700 मीटर लंबी है, बहत्तर किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से चल रही है, यदि वह एक गुफा को एक मिनट में पार कर लेती है तो गुफा की लंबाई पूछी गई थी, तो जो गुफा की लंबाई रहेगी वो 500 मीटर रहेगी। निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में ऐसे कितने सात हैं जिनसे पहले कोई सम संख्या किंतु ठीक बाद में कोई विषम संख्या नहीं है? तो सात के आगे सिर्फ सम संख्या हो, बाद में जो है आ, विषम संख्या नहीं होनी चाहिए, यानी कि सम ही होनी चाहिए। ओके, तो राइट आंसर जो होगा यहाँ पे आ, वो बनेगा टू पेयर जो है आपको इस तरीके के मिलेंगे। ठीक है, चलिए अगला देखिए, यदि नाइट का कोड 58 है तो उस पैटर्न में एंगर का कोड क्या होगा? तो एंगर का कोड यहाँ पे 45 हो जाएगा। एक व्यक्ति 400 आम के क्रय मूल्य पर 320 आम बेच देता है तो उसका लाभ प्रतिशत पूछा गया है, तो उसका लाभ प्रतिशत 25% आएगा अगर निकालेंगे इसको तो। एक किसी कार्य को 24 दिन में कर सकता है, बी की कार्यक्षमता ए से 60% अधिक है, तो उसी कार्य को करने में बी को कितने दिन जो है लगेंगे? तो दिन लगेंगे 15। ठीक, किसी वर्ग की लंबाई और चौड़ाई को क्रमशः 30% और 20% बढ़ा दिया जाए तो बनने वाले नए आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत ज्यादा होगा, ये पूछा है, तो 56% ज्यादा होगा। यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल ए त्रिज्या आर तथा परिधि सी हो तो निम्न में से कौन सा सत्य था, ये क्वेश्चन था, तो इसका ऑप्शन सी फर्स्ट सही रहेगा, R C equal to two A. मैं अपने घर से पूर्व की ओर 10 मीटर चला, इसके बाद उत्तर की ओर मुड़ा, पंद्रह मीटर चला, इसके बाद पश्चिम की ओर मुड़ा और 12 मीटर चला, इसके बाद दक्षिण की ओर मुड़ा और 15 मीटर चला। अब मैं अपने घर से कितनी दूर खड़ा हूँ? तो यहाँ पे राइट आंसर 2 मीटर होना था, 2 मीटर दूर खड़ा है। इसको गुणनफल का इकाई का अंक पूछा है, तो यहाँ पे आप कर भी सकते हैं, पाँच एकम पाँच छिक तीस जीरो जीरो आना चाहिए, तो जीरो हो जाएगा इसका राइट आंसर। यदि पानी को भोजन, भोजन को पेड़, पेड़ को आकाश और आकाश को दे तो फल किस पर उगेंगे? फल उगते हैं पेड़ पर और पेड़ को कहा गया आकाश, तो आकाश इसका करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, चलिए, जिला जिसमें सर्वाधिक वन क्षेत्र है, तो सबसे ज्यादा वन कहां पर है? यमुनानगर में है। नाथ संप्रदाय के साधु बाबा चतुरंगीनाथ चौरंगीनाथ जाने जाते थे, किस नाम से जाने जाते थे चौरंगीनाथ? तो ये जाने जाते थे पूर्ण भगत के नाम से। वह खिलाड़ी जिसने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कुश्ती में रजत पदक जीता है, तो बजरंग पुनिया ने जीता है। नहीं, एक मिनट, रवि कुमार दहिया ने, बजरंग पुनिया ने तो कांस्य पदक जीता है, रवि कुमार दहिया ने जो है रजत पदक जीता है, तो सेकंड ऑप्शन जो है सही रहेगा। निम्नलिखित में से किसने अधिकतम अवधि तक हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में काम किया है? तो हरियाणा के मुख्यमंत्री में जो अधिकतम अवधि तक काम किया है वो है भजन लाल। अगला देखिए, भिवानी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है, सही है। हिसार जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। इसमें देखिए पूछा गया था कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, नहीं बट दोनों ही गलत हैं। थर्ड ऑप्शन होगा इसका, ना ही एक ना ही दो, बट ऑफिशियल Answer Key के अकॉर्डिंग जो है इन्होंने ऑप्शन फोर जो है सही माना है, तो इसमें आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए, हरियाणा की चौदहवीं विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन है? तो विपक्ष के नेता कौन है अभी? भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, तो सेकंड ऑप्शन जो है सही होगा। हरियाणा में राष्ट्रीय पशु आनुवांशिकी संस्थान किस जिले में स्थित है? तो ये एनिमल जेनेटिक करनाल में हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर 88 में मैच करना था। देखिए हिसार जो होगा, आ, ओके, किस आ, मतलब किस मंडल में कौन सा जिला आता है? तो हिसार तो सिरसा में ही आता है, मतलब हिसार में सिरसा आता है। ओके, गुरुग्राम मंडल में नहीं, सोनीपत नहीं आता है, गुरुग्राम में आता है महेंद्रगढ़, रोहतक में आता है सोनीपत, तो डी का सेकंड दो ऑप्शन में है, और अम्बाड़ा पंचकुला हो जाएगा, तो सी का फर्स्ट, तो ऑप्शन थ्री जो है यहाँ पे करेक्ट होगा। आगे देखिए, बड़खल झील कहाँ पर है? इसने पूछा है which pair is not correctly matched. तो बड़खल झील फरीदाबाद में है, बिंडावास झील झज्जर में होगी, चंदेली झील गुरुग्राम नहीं होगा, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। ठीक है, हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा शहर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का हिस्सा नहीं है पूछा था। सोनीपत है, फरीदाबाद है, गुरुग्राम है, हिसार नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। ओके, मैथमेटिक्स से देखिए, गणित की प्रकृति कैसी है? गणित की प्रकृति कैसी है? लॉजिकल, तार्किक है। ठीक है, एक सम बहुभुज के प्रत्येक अंतःकोण का मान 150 डिग्री है, तो बहुभुज में भुजाओं की संख्या कितनी होगी? तो ऑप्शन थ्री जो है यहाँ पे करेक्ट होगा, 12 होगी।
चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जो पंद्रह, बीस, पच्चीस, चालीस और पिचहत्तर से विभाजित हो, तो वो विभाजित करके आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो वो हो जाएगा ऑप्शन थ्री, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड, छियानवे सौ। इसमें देखिए एक्स वाई जेड का मान बताना था, तो राइट आंसर जो होगा वहाँ यहाँ पे माइनस वन जो है इसकी वैल्यू निकल के आएगी। एक छात्र ने एक परीक्षा में पैंसठ प्रतिशत अंक प्राप्त किए, यदि उसने पांच विषयों में से चार विषयों में क्रमशः इतने अंक प्राप्त किए तो पांचवें विषय में कितने प्रतिशत अंक जो हैं प्राप्त किए हैं? तो करेक्ट आंसर होगा फिफ्टी परसेंट अंक। ठीक है, एक कार्यालय में कुल कर्मचारियों का तीन बटा पाँच भाग महिलाएं हैं तथा शेष पुरुष है। यदि महिलाओं का दो बटा नौ भाग तथा पुरुषों का एक बटा चार भाग अनुपस्थित हो तो कुल कर्मचारियों का कौन सा भाग अनुपस्थित है? तो सात बटा तीस भाग जो है अनुपस्थित है। ठीक, पांच बच्चे जो प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल में पैदा हुए कि आयु का योग पचपन वर्ष है, तो सबसे बड़े बच्चे की आयु पूछी गई थी, तो राइट आंसर रहेगी उन्नीस वर्ष। किसी संख्या के एक तिहाई के तीन बटा चार का एक बटा पाँच भाग चौबीस है, तो उस संख्या का बीस परसेंट पूछा गया था, तो बीस परसेंट निकलेगा नाइन्टी सिक्स। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षण की विशेषता नहीं है? तो वो है आकलन के लिए अधिक मेहनत प्रयास की आवश्यकता। ठीक है, यदि एक त्रिभुज में एक कोण 50 डिग्री का तथा शेष दोनों कोणों का अंतर 30 डिग्री है तो दोनों में से छोटे कोण का मान बताइए कितना होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा छोटे कोण का माप आएगा 50 डिग्री। ठीक है, तीन वर्ष पहले रमेश और सुरेश की आयु का अनुपात इतना था, पांच वर्ष पश्चात ये अनुपात इतना होगा, तो सुरेश की वर्तमान आयु यहाँ पे पूछी गई थी, तो पिचहत्तर वर्ष जो है निकल जाएगी। ए एक कार्य को 25 दिन में पूरा कर सकता है और बी उसी कार्य को 15 दिन में, दोनों ने मिलकर 5 दिन कार्य किया और उसके पश्चात ए ने कार्य छोड़ दिया, शेष रहे कार्य को पूरा करने में बी को कितना समय लगेगा? तो सात दिन लगेंगे, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला है, दो संख्याओं के महत्तम समापवर्त्य और लघुत्तम समापवर्त्य का योग 504 है तथा लघुत्तम समापवर्त्य महत्तम समापवर्त्य का 55 गुणा है। यदि एक संख्या निन्यानवे तो दूसरी संख्या पूछी है क्या होगी? तो 45 होगी। ठीक है, रमेश ने दो मोटरसाइकिल में से प्रत्येक को चौवन हजार रुपये में बेचा, उसे एक पर आठ प्रतिशत लाभ और दूसरे पर आठ प्रतिशत हानि हुई, तो इस सौदे में हानि अथवा लाभ प्रतिशत बताना था, तो राइट आंसर रहेगा जीरो पॉइंट चौसठ परसेंट की हानि होगी। यदि एक बंटन का माध्य और मध्यिका क्रमशः साठ और अड़तालीस, तो बटन का बहु बहुलक पूछा था, तो इसमें करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी फोर। ठीक है, बारह टिकटों को एक से बारह तक क्रमांकित किया गया, यदि उनमें से एक टिकट का यादृच्छिक चयन किया जाए तो टिकट पर अंकित संख्या के दो या तीन के गुणज होने की प्रायिकता क्या होगी? तो दो बटा तीन होगी, सेकेंड ऑप्शन। नौ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक धातु के गोले को पिघलाकर जीरो पॉइंट छह सेंटीमीटर त्रिज्या की छोटी गोलियां बनाई जाती है, तो छोटी गोलियों की संख्या कितनी होगी? तो छोटी गोलियों की संख्या होगी थ्री थ्री सेवन फाइव, तीन हज़ार तीन सौ पिछहत्तर। यदि एक संख्या के रूप में दी गई है तो दी गई संख्याओं के अभाज्य गुणनखंडों की संख्या कितनी है? तो फिफ्टी टू हो जाएगी।
एक समबाहु त्रिभुज जिसकी भुजा 6 सेंटीमीटर है, इसकी ऊंचाई कितनी होगी? थ्री रूट थ्री सेंटीमीटर ऊंचाई आ जाएगी। ठीक है, यदि root five x minus three और ये दिया गया है तो x का मान यहाँ पर पूछा था, तो x का मान आ जाएगा थ्री प्लस रूट फाइव। चलिए अगला देखिए, एक थैली में दो रुपये, एक रुपये और पचास पैसे के सिक्के क्रमशः हैं और यदि थैली में कुल धन पंद्रह सौ नब्बे रुपये है तो थैली में एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी होगी? तो चार सौ बीस हो जाएगी, सेकंड ऑप्शन। निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा युग्म सह अभाज्य संख्या का है? तो वो है सत्रह और पच्चीस। ग्यारह स्क्वायर, बारह स्क्वायर, तेरह स्क्वायर और बीस स्क्वायर तक का मान पूछा है इसमें, तो राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा यहाँ पे टू फोर एट फाइव। बारह, पंद्रह, अट्ठारह से विभाजित होने वाली सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी है? Nine hundred. गणित शिक्षण के उद्देश्यों के वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा भावात्मक पक्ष से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा संगठन, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, शब्द इंजीनियर के अक्षरों से कितने शब्द जो हैं बनाए जा सकते हैं? तो तीन हज़ार तीन सौ साठ शब्द जो हैं बनाए जा सकते हैं। यदि x plus one by x equal to four, तो x की power four plus one by x की पावर फोर का मान पूछा गया था यहाँ पे, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन वन, वन नाइन्टी फोर। यदि a star b equal to a plus b plus a b हो तो eight multiply seven minus five multiply six का मान कितना होगा? तो थर्टी आ जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर, फोर्थ ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, टू की पावर दिए टू एक्स माइनस थ्री और वन बाई एट एक्स की पावर एक्स माइनस फोर हो तो एक्स का मान कितना होगा? तो फोर्थ ऑप्शन सही रहेगा, थ्री आ जाएगी वैल्यू निकल के। तेरह परिणामों का औसत पैंसठ है, यदि प्रथम सात परिणामों का औसत बासठ हो तो तथा अंतिम सात परिणामों का औसत सड़सठ हो तो सातवां परिणाम यहाँ पे पूछा है, तो फिफ्टी एट इसका करेक्ट होगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा वन उत्पाद नहीं है पूछा था, तो गोंद, प्लाईवुड और ला, लाख ये क्या है? फॉरेस्ट प्रोडक्ट है, केरोसिन नहीं है, तो फोर्थ ऑप्शन सही होगा। सी ओ टू प्रमुख ग्रीन हाउस गैसों में से एक है, निम्नलिखित में से कौन सी अन्य गैसें ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण बनाती हैं? तो वो हैं, कारण बनती है मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड। सिस्मोग्राफ का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो भूकंप को मापने के लिए सिस्मोग्राफ का यूज किया जाता है। अम्लीय वर्षा किसके ऑक्साइडों के कारण होती है? तो अम्लीय वर्षा सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड के कारण होती है, तो सल्फर नाइट्रोजन सही होगा। समुद्र के पानी का शुद्धिकरण किया जा सकता है, तो समुद्र के पानी को शुद्ध किया जाता है रिवर्स ऑस्मोसिस के द्वारा, ठीक है, विपरीत परासरण द्वारा। पादपों और जंतुओं के मृत शरीर को ह्यूमस में परिवर्तित करने वाले सूक्ष्म जीव क्या कहलाते हैं? तो इसको अपघटक कहा जाता है, यानी कि डीकम्पोजर्स बोलेंगे।
निम्नलिखित में से विषम पूछा था यहाँ पे, तो जो सबसे अलग है इनमें वो है पवन ऊर्जा, विंड एनर्जी। हवा क्या है? हवा एक मिश्रण है, मिक्सचर है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी पर सर्वाधिक क्षेत्र को आच्छादित करता है? तो ये हो जाएगा समुद्री पारिस्थितिक तंत्र। कुछ शहरों तथा नगरों में नगर पालिकाएं दो प्रकार के कचरे को एकत्रित करने के लिए दो पृथक कूड़ेदान प्रदान करती है। प्राय एक का रंग नीला तथा दूसरे का रंग हरा होता है। तो हरा कूड़ादान निम्नलिखित पदार्थ के लिए उपयोग में लाया जाता है, तो पेड़ की पत्तियां, प्लांट लीव्स के लिए, सूखे के लिए। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? जूलो, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना पूछी है, तो ये की गई थी 1916 में। एमसीबीटी क्या है? एमसीबीटी का मतलब क्या है? Madras crocodile bank trust. Okay, next है वर्मी कंपोस्ट प्राप्त होती है, वर्मी कंपोस्ट प्राप्त होती है केचुए से। निम्नलिखित में कौन से जानवर में निम्नलिखित अनुकूलन है? तो आ, राइट आंसर देखिए यहाँ पे है, इसका जो करेक्ट होगा वो होगा पोलर भालू में, ठीक है। एक अमेरिकी वैज्ञानिक ने यह दर्शाया कि तड़ित तथा आपके वस्त्रों में उत्पन्न चिंगारी वास्तव में एक ही परिघटना है। उस वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो ये दर्शाया था बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार ग्रामीण समुदाय और व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने वन्य जीव की रक्षा में अत्यधिक साहस और समर्पण का प्रदर्शन किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार। प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस किस वर्ष मनाया गया था? तो 1974 में जो था पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र वर्षा मापन हेतु प्रयुक्त होता है? तो वर्षा मापी होता है। निम्नलिखित में से कौन सा पिरामिड प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र में कभी भी उल्टा नहीं हो सकता है? तो ये होता है ऊर्जा का पिरामिड, ये कभी भी उल्टा नहीं हो सकता, ठीक। पानी को कीटाणु रहित करने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त नहीं है पूछा है, तो फिटकरी द्वारा स्कंदन हो सकता है, क्लोरीन की गोलियों से शुद्धिकरण हो सकता है, उबालने द्वारा, निस्यंदन नहीं होगा, फिल्ट्रेशन नहीं होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से जानवर के पैरों के तलवे चिपचिपे होते हैं और जो उन्हें वृक्षों पर चढ़ने में सहायता करते हैं? तो वो होते हैं लाल आंखों वाला मेंढक। विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण बताना था यहाँ पे, तो वो है पवन चक्कियां। इसमें देखिए मिलान करना था अस्थमा वाले में, तो इसमें देखिए थर्ड ऑप्शन सही रहेगा। अस्थमा का जैसे फोग और स्मोक बन जाएगा, ठीक है। आ, नहीं, अस्थमा का बनेगा स्मोग के कारण होती है, स्मोग बनेगी फोग और स्मोक से, ठीक। मीना माता पारे से होती है, सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषणकारी गैस होती है। तो इस तरीके से आ, इसका जो आ, बनेगा सही आंसर वो थर्ड ऑप्शन रहेगा।
प्रकृति के लिए विश्वव्यापी कोष डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी नदी विश्व में दस संकटग्रस्त नदियों में से एक है? तो वो है गंगा नदी। कविता the rime of the ancient mariner is written by, तो इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है एस टी कॉलरिज ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 146, ओजोन परत के क्षय का कारण क्या है? तो वो है सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। निम्नलिखित में से कौन एक बोना ग्रह है? तो बोना ग्रह कौन सा है? प्लूटो है। The geographical distribution of animal पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस पुस्तक को लिखा है अल्फ्रेड रसल वॉलेस ने। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को मनाया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है, वन महोत्सव किस महीने में मनाया जाता है? तो ये जुलाई महीने में मनाया जाता है। तो ये थे 150 क्वेश्चंस का solution. Thank you so much.